Subscribe to our channel and press the bell icon.
प्रिय विद्यार्थी मित्रों, दूसरी इकाई की पहली कविता है नवीं कक्षा की गागर में सागर। इसे बिहारी लाल मान्य कविवर ने लिखा है। ये बहुत ही प्रसिद्ध कवि है। संत कवियों के नाम में इनका नाम है। ये बहुत ही जानी पहचानी हस्ती है। चलिए इनका पहले परिचय देख लेते हैं और फिर हम इसे इस कविता को पढ़कर समझेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को आखिर तक देखिए। जन्म पंद्रह सौ पंचानवे के लगभग ग्वालियर में हुआ, मृत्यु सोलह सौ चौंसठ में हुई। बिहारी लाल ने नीति और ज्ञान के दोहों के साथ आ, साथ प्रकृति चित्रण भी बहुत ही सुंदरता के साथ प्रस्तुत किया है। अब प्रमुख कृतियाँ क्या हैं? बिहारी लाल की एकमात्र रचना सत सही है। इसमें 719 दोहे संकलित हैं। सभी दोहे सुंदर और सराहनीय हैं। पहले देखते हैं दोहा किसे कहते हैं। इसका प्रथम और तृतीय चरण तेरह तेरह तथा द्वितीय और चतुर्थ चरण ग्यारह ग्यारह मात्राओं का होता है। प्रस्तुत दोहों में कवि कविवर बिहारी ने व्यवहारिक जगत की कतिपय नीतियों से अवगत कराया है। चलिए इस कविता को पढ़ते हैं, इसका पठन करते हैं, इसे समझने की कोशिश करते हैं। या अनुरागी, या अनुरागी चित्त की गति समझे नहीं कोई, या अनुरो या अनुरागी चित्त की गति समझे नहीं कोई, ज्यों ज्यों बुढ़े श्याम रंग त्यों त्यों उज्ज्वल होए। अब कविवर क्या कहते हैं इस दोहे में? जो व्यक्ति कृष्ण से बहुत अधिक प्रेम करता है उसकी गति को कोई नहीं समझ सकता। वो जैसे जैसे कृष्ण प्रेम में डूबता जाता है वैसे वैसे उसका हृदय निखर कर निर्मल हो जाता है, सारी बुराइयां अच्छाइयों में बदल जाती है। ऐसा कविवर्य ने इस दोहे में कहा है। घरू घरू डोलत दीन हवे, घरू घरू डोलत दीन हवे, जनु जनु जास्तु जाए। दियो दिए लोभ चश्मा चखु चखनु, दिए लोभ चश्मा चखनु, लघु पुनि बड़ो लखाई। अब इस दोहे में कविवर्य कहते हैं कि लोभी मनुष्य दीन बनकर घर घर में गिड़गिड़ाता फिरता है और जन जन के समक्ष हाथ फैलाता याचना करता है कि उसे कुछ दे दिया जाए। उसकी आंखों पर लोभ रूपी चश्मा चढ़ा रहता है, जिससे उसे छोटा मनुष्य भी बड़ा अर्थात धनवान जान पड़ता है। लोभ के कारण उसे यह ज्ञात नहीं रहता कि जिससे वो याचना कर रहा है उसमें देने के सामर्थ्य है भी या नहीं।
कनक कनक तय सौ गुनी, कनक कनक तय सौ गुनी, मादकता अधिकाय, वही खाए बैराई जगू, यही पाए बैराय। अब इस कविवर्य कहते हैं कि स्वर्ण में धतूरे से सौ गुनी अधिक मादकता होती है। धतूरा खाने से व्यक्ति को नशा हो जाता है, धतूरा खाने से व्यक्ति को नशा हो जाता है, परंतु सोने को पाने मात्र से ही उसे नशा हो जाता है। अर्थात व्यक्ति को घमंड हो जाता है, वह अपनों से दूर होने लगता है। अब ये बैराई यानी पागल हो जाना, बौराना, इसीलिए यहाँ पर आ, इसका इस्तेमाल किया है। अरु यानी और, एक यानी एक जैसी, हुए यानी होकर, अगाधु यानी अगाथु यानी कि अगाध, चौथरी यानी उथला, कूप यानी कुआं, सरू यानी सरोवर। गुनी गुनी सबके कहे, निगुनी गुण ना होतु। गुनी गुनी सबके कहे, निगुनी गुनी ना होतु। सुनय कहूँ तरु अर्क है, अर्क समान उदयतु। अब इस दोहे में कविवर्य क्या कहते हैं? गुणों से राहत किसी व्यक्ति को यदि सारा संसार गुनी गुनी कहकर पुकारे तो वो गुनी नहीं हो जाता। यानी आग के पेड़ को अगर अर्क कहा जाता है, जो कि सूर्य का दूसरा नाम है, परंतु ऐसा कहने से आग से सूर्य के समान प्रकाश नहीं हो सकता। प्रकाश सूर्य से ही होता है, अर्थात जिसमें गुण हो वही गुणी कहलाकर सम्मान पाता है और सम्मान का हितोपदेशी भी होता है। नर की अरु नल नीर, नर की अरु नल नीर की गति एक करी जोए, जय तू नीचे हवे चले ते तो ऊंचे होए। अब इसमें कविवर्य क्या कहते हैं? नर की अरु नल नीर, अरु और, अब जय यहाँ पर क्या कहता है? नर की अरु नल नीर गति एक करी जोए, जय तू नीचे हवे चले ते तो ऊंचे होए। अब इसमें कविवर्य कहते हैं कि मनुष्य का, मनुष्य और फुहारे के नल की एक ही दशा है। फुहारा जितना नीचे होगा यानी फव्वारा, उसका पानी उतना ही ऊपर तक जाएगा। इसी प्रकार व्यक्ति जितना विनम्र होगा वो उतना ही उन्नत और श्रेष्ठ हो जाता है, समाज में उसका मान सम्मान बढ़ जाता है। अति अगाधु अति औथरी नदी कूप सर बोए, सौ ताकू सागरु जहाँ जाकी प्यास बुझोए।
नदी, कुआं, सरोवर और बावड़ी चाहे अतः जल से भरी हो अथवा उथली हो, अर्थात उसमें बहुत कम जल हो, प्यासे व्यक्ति की प्यास जहाँ बुझ जाए उसके लिए वही सागर है। प्यास के लिए वो सागर व्यर्थ है जहाँ उसकी प्यास नहीं बुझ पाती। इसी प्रकार यदि बड़ा आदमी हमारे किसी काम ना आए और छोटा आदमी समय पर हमारी सहायता करे तो वो छोटा व्यक्ति हमारे लिए सागर के समान है। बुरे बुराओ बुराए जो तजय तो चैतु तो चितु खरौ सकातु, जो निकलंक मयंकु लखी गनय लोग उत्पातु। बुराए बुराए तो जय जो तजय तो चितु खरौ सकातु, जो निकलंक मयंकु लखी गनय लोग उत्पातु। अर्थात इसमें कविवर्य क्या कहते हैं? कविवर्य कहते हैं कि यदि बुरा आदमी बुराई करना छोड़ दे तो भी चित्त उसे उससे डरता है। जैसे चंद्रमा को कलंकृत रहने रहित देखकर लोग उपद्रव की आशंका करने लगते हैं। जब कोई बुरा व्यक्ति बुराई छोड़कर भला बन जाता है तब भी लोग ये सोच कर सोचा करते हैं कि शायद उपद्रव करने के लिए शांत होकर कोई योजना बना रहा है। समय समय सुंदर सबय रूप कुरूप ना कोय। समय समय सुंदर सबय रूप कुरूप ना कोय, मन की रुचि जेती जिते तित तित तेती रुचि होय। अर्थात इसमें कविवर कहते हैं कि ये समस्त सृष्टि प्रभु की रचना है, इसमें ना कोई सुंदर है और ना कोई कुरूप है, असुंदर है। ईश्वर की संपूर्ण सृष्टि ही सुंदरता से परिपूर्ण है। अपने अपने अवसर पर सभी वस्तुएं सुंदर लगती है। मनुष्य के मन की चाह जितनी होती है उस समय उस वस्तु में उतनी ही सुंदरता दिखाई पड़ती है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।